हेलो फ्रेंट स्वागत है आप लोग का एंसी आडिजोन में कम्प्लीट लुसेंज जी के हम कम्प्लीट करने का ट्राइग कर रहे हैं तो इसमें हम अभी केमेस्टरी वाला पोर्शन करें केमेस्टरी में आर्लमर्स सारा चैप्टर खत्म है तीन चैप्टर बचा हुआ है स्वाला भी श्रीत चलना है तो आप देख सकते वह भी तो इसमें आज हम करने वाले कुछज फ्रेंट है जिस पर बहुत बार को श्न राश्क के निπर में ठीक है तो मैं एक एक कर प्रेंग तहीं को करने क्zenie तरीखUNTी का bucket से भी कि आством लेकिन objective में आपका कुछ के question ही clear होगा जैसे इसमें total fact है almost 100 120 के आसपास है 120 से ज्यादा ही होगा मतलब almost 150 के आसपास है तो आपको question से कितने 150 question एक topic ले करें लेकिन अगर तो बहुत जादा time लग जाता ना लेकिन इसको फूरे fact को आप 30 मिनट में कर सकते हो आराम से तो 1500 question के आज जगह पर यह कर लो तो आपको content तो उतना ही मिल रहा है तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पर मैं समझाओंगा भी simple बता नहीं रहा हूं क्योंकि जहां पर मुझे लएगा कि समझाने वाला चीज हो समझ समझ में नहीं आते हैं सबसे पहले एक compound का नाम है जिंक फॉसफाइड उसका यूज कहां पर होता है रिक चूहे को मारने वाले जो दवाई होती हो किस के किस केमिकल के बना होता है एक question आ सकता है नाम याद रखिए जिंक फॉसफाइड ठीक उसके बाद जो लक्री के बरने qe wild मनिः चैज कराई फरनिचर लोगे नहीं देखते। आप्स आप ख़ीओओं छेड किर णोह जाता है उसको बोलते है добавी ठीक ना तो अब क्या करें इसको बचाना तो आप है यह लाद poggers Hij कोट कर दोते हो किसी चीज कह ताकि वह particular चीज का attack नहीं उस particular किस की से कोटिंग क copper की मात्रा बढ़ जाए तो उसे Wilson disease होती है Wilson disease एक इस टाइप का disease होती है कि वह inherit हो जाती है आप में है तो आपके बच्चों में भी हो जाएगी तो copper simple question पोड़ सकता है कि copper के excess से जरूरी है जितना सरीर में जितना जरूरी है उससे अगर ज्यादा copper आपके सरीर में आ गया तो कौन सी disease हो जाएगी Wilson disease ठीक है ना उसके बाद next question है कि iron में जंग ना लेके इस बचान इससे बचाने के लिए आप किसी से coat करते हो iron को zinc से coat करते हो ठीक है ना next लिए अगर iron rust हो रहा है iron में जंग लग रही है तो जंग क्यों लगते है क्योंकि chemical change हो रहा ह् ठीक ना chemical change होने के कार्व इसके साथ क्या होता है कि iron का weight increase हो ध्यानि 8 total bte iron का increase हो है ठीक ना मतलब ऐसा नहीं कि ऐसा आप नहीं सो सकते कि यह आयरन है जंग लगने के वाले तो पतला होगा कैसे वेट मैं इस सबको जो गिर रहा है उससबको भी आड कर रहा हूं ठीक है ना उससबको कैल्सियम हाइड्राइड को एक नया टॉपिक होता है नया टर्म कंपाउंड है कैल्सियम हाइड्राइड ध्यान दना कैल्सियम हाइड्राइड इसको आप हाइड्रोलित भी बोलते हो अब क्वेशन औरता है कैल्सियम हाइड्राइड है क्या कैल्सियम हाइड्राइड के प्रोपर्टी होती है और एक थोर्स है हाइड्रोजन का और इसका फार्मूला होता है सी ह 2 थोरा इसमें क्या मतलब है है फ्रीचर्स होते है इए इक चकार सकते हैं होता है फार्मूला है सिए tesoraением बल्ब आपने कभी फोटोग्राफी अगर में बल्ब सुना है ना कि बल्ब के अंदर कुछ ऐसा डाल देते हैं अंदर डालते क्या है अलमुनियम और मैंगनेसियम को फॉयल डाल देते हैं जिसके कारण जैसी बल्ब जलाते हैं तो बहुत जाता इगनीशियन आते हैं बहुत इन से हल्का होता ओ硬 ना लन से हल्का होता है ऑल्र टायोंसे हल्का होता है समझें next group one element क्या होता है group one element ओव एलिमेंट है जो पहले जैसे आपको पता है periodic table है periodic table का पहला group है पहला group lithium ओगरा वाला ठीक है ना lithium sodium potassium यह वाला सब ठीक है ना तो पहले group में को हम क्या बलती है alkaline metal क्या बलती है alkaline c 135News क्यीं बलती है Monovalent होता है Monovalent का मतलब क्या है इसको एक electron ज्यादा है stability से मतलब इसको मालो हम एक example लेते sodium को sodium के पास है 11 electron इसका atomic नमत 11 है तो पहले में 2 दूसरे में 8 तिसरे में 1 तो 1 extra है तो यह देना चाहता है जो देना चाहते है उसको बोलते हैं Electro positive Electro positive element है Highly reactive है और Monovalent है Monovalent का मतलब एक valence है इसकी यानि एक valence या प्लस में हो या माइनस में एक valence है इसकी प्लस में देना चाहता है प्लस वन तो पहला group element को बोलते है alkaline metal क्योंकि इसका जो hydroxide होता है न वह alkaline बनाता है alkaline का जैसे मालो sodium hydroxide ले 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 थीक है न ए ओच ले ले तो इसका जो hydroxide OH है वह क्या होगा alkaline बनाएंगा alkaline का मतलब थोड़ा basic मनाता है basic basic क्या होता है basic का pH value कितना होता है 7 से जाता होता है समझे उसका जो इसका second group है पहला group के पास देख लिए एक electron जादा है second group के पास क्या होगा दो electron जादा है यानि इसको bivalent या divalent भी बोल सकते हो electron को donate वो करता है तो इसको बोलते है alkaline earth metal ठीक इन था आंदना पहले को alkaline alkaline metal alkaline metal इसके hydroxide इसका hydroxide alkaline होता है यानि hydroxide इसका basic होता है यानि basic है तो pH का value साथ से जादा है और इसका जो second element है मतलब second group है वो इसको alkaline earth metal बोलते हैं next है ठीक है next है बैबीट metal जिसमें क्या-क्या होता है बैबीट metal जिसमें तीन चीज़ होता है टीन 89% 9% होता है एंटी मनी उसके अलाबे 2% कॉपर होता है और इसका यूज कहां होता है आपको bearing material नहीं होते हैं जिसे bearing बनाया जाता है cycle या किसी जीज़ का वहां पे यूज़ होता है ठीक है बैबीट material का उसके गन पाउडर की बात करते है गन पाउडर में क्या आपसे पूछा दा सकता है क्या-क्या मिलता है यह समय बता चुका हम पिछले वीडियो में भी था इसमें भी आ गया गया गन पाउडर में 75% potassium nitrate होता है 10% sulfur होता है 15% charcoal होता है ठीक न उसका next है क्रोमियम ट्रायोकसाइड को क्रोमिक एसीड भी बोलते हैं क्रोमियम ट्रायोकसाइड को क्रोमिक एसीड भी बोलते हैं नेक्स्ट बात करते हैं नेक्स्ट बात करते हैं किसका प्रू distractions खेगे дум pledge डाइक वाम यूच होदा यूच्टरि कले लिए टर नाइक क्रोम वायर के यूच कहाँ प्रका लेक्ट्रिकल हीटर समंझे उसके बाद कें पूर्शिय छो हम बोलते प्रल एस कोन सा कमपाउन के पोल्ड़ानक है ठाइस, ठाइ 그러면 को सा ठाइक हूं जिन्रली जो ट्रान्जीशन मेठल रोटा है ना रोटाएमेगवल होता है वहोता है एक 8ग होता है साथ मेट्वालॉ डॉन मेटल ओर साने मेटल ओर ना ना रॉक नोड कर ना पार फोकोर दैंक्ट पॉंता ही तो अगर कि कंपाउण्ड बनाता है तो उसके compound थोड़ा colored होते हैं ठीक ना उसके बाद ये भी question आ सकता है कि किस compound का use hardness of water को remove करने में किया जाता है तो आप बोल देना simple geolight ठीक ना geolight उसके बाद है in cytokrome in cytokrome question पूछ सकता है कि iron किस-किस में present होता है तो उसमें एक option होगा nah Cytochrome में ön होता है ठीक ना उसके बाद आपसे पूर्च को ही सकता है कि photoelectric cell हम जो बनाते है फौटोओलेक्रिक कर सेल मेर्दाय भी watch जहता है तो आप सिंपल बता देना hananiil सेलेनियम मेर्द उजसे था फॉटोओले ल्यक्रिक जो हो बनाते उसमें सेलेनियम मेटल यूज होता है ठीक ना आप से पूछ सकता है कि कौन-कौन से मेटल रूम टेंपरेचर पर लिक्विड फेज में होता है तो आपको मर्क्यूरी पता है दूसरा एक गैलियम भी होता है जो जो गैलियम भी एक मेटल है जो रूम टेंपरेचर पर लिक्विड फे हो यह आप रेडियम रेडियम एक्स्ट्रेक्ट होता है पिच्छ ब्लेंट से रेडियम किसे एक्स्ट्राक्ट होता है रेडियम यह इसका और होगा और यह रेडियम इसे एक्स्ट्राक्ट होता है इसका नाम है पिच्छ ब्लेंट से रेडियम एक्स्ट्रेक्ट होता है उसका LECTINYDesi radioactive element जो नीचे period matter लिए नीचे नहीं दो धस7 Des Feature रखना उसके बाद क्ड़ीूं का यूज होताने नुक्लीर रीակक्टर में कि कि स्मेटल नीचे को सब्शय सकते हो investors क्यामेटल की speed of neutron को slow down कर सेखे, ठीक है, उसके बाद sodium peroxide ठीक है, sodium peroxide का यूज होता है, submarine बनाने में और ये और चीज करता है also to purify close air in hospital, hospital में जो close air होता है, उसको purify करने मदद करता है, sodium peroxide कोवाल्ट का यूज होता है cancer treatment में, आप से पूछ सकता है कि इसमें से किस metal का यूज होता है cancer treatment में, तो आप बोल दे ना कोवाल्ट, next है onion और garlic में जो उसका सुगंध होता है onion, प्याज, ठीक ना और garlic में जो इसका यूज होता है, ठीक ना वो किस कारण होता है ठीक ना, तो ये कारण होता है, potassium नाम का metal उसमें पाया जाता है ठीक ना, onion और garlic में इसलिए इसका order यानि सुगंध इस टाइप का होता है, ठीक ना Oxide of metal, मैंने पिछले ही बताया था, Oxide जो पहला था Group 1 का metal अगर Oxide बनाता है तो उसका Oxide कैसा होता है alkaline होता है, थोड़ा basic होता है और basic यानि pH का value साथ से जादा होता है उसके बाद, silver और copper best conductor of electricity silver और copper जो होता है best conductor of electricity होता है इसलिए copper wire का हम यूज करते है ठीक ना, gold और silver silver are most malleable metal malleable का मतलब क्या होता है, अब कितना भी उसको धक्का दे दे कि कितना पतला कर दो, कितना भी पतला बना सकते हो जितना gold का पतले से पतले गहना बना लेते हैं चोटा से छोटा बना लेते हैं दूसरा mental होता है, एक उसमें मारने पर टूट जाता है, ऐसे हो जाता है उसके बाद, ये question आ चुगा है नेक्स बाला, मतलब इसमें से almost सारे, जो ऐसे है मैंने देखा कि कई बार question आ ही चुके है ठीक ना, मैं एक ही दो exam का देखता हूँ और सब का देखूंगा तो सारे terms आ ही होंगे कभी ने कभी उसके बाद, नेक्स ने, क्यूंकि lucent भी वही देता है जो important topic होता है, जो लगता है उनको की आ जागा exam में, ठीक है नेक्स्ट है mercury and iron produce more resistance in comparison to other during the flow of water मतलब electricity अगर flow होगा ना तो mercury और iron दोनो resistance क्रेट करेगा, यानि electricity को flow करने से मना करेगा तो यानि उतना अच्छा electricity का conductor नहीं है, मैं ऐसा बोल सकते हैं यह बहुत बार आ चुका है, lithium के बारे में lithium, lithium सबसे lightest है, lightest, obviously atomic number 3 है, आपको पता है hydrogen, helium, lithium most reductant element है ठीक ना, most reductant element है, ध्यान देना और सबसे lightest है, ठीक ना, उसके बाद firework में, firework में जो crimson red color आपको दिखता है ठीक ना, red color नहीं दिखता है जो firework के बारते रहते हैं, कुछ carp आपते बारते रहते हैं, या जो कुछ जलाते उलाते रहते हैं, metal होगा रखा तो जो red color दिखता है हमारा वो किस के कारण होता है, red color होता है strontium के कारण strontium क्या है strontium का atomic number आप याद रख सकते हो, नहीं भी रखना है तो भी नहीं रखो, chemically reactive होता है ठीक है न, और थोड़ा silver की तरह लगता है silver जो होता है, उसकी तरह लगता है silver color के तरह लगता है उसके बाद green देखो जो firework होते हो, उसमें red color लगा और इसका atomic number होता है 50 इसका atomic number होता है 56 अब देख लेना एक वरी, मेरी से तो 56 होता है याद नहीं है ठीक न, barium sulphate का यूज होता है x-ray में of abandon as a barium meal देखो, जो x-ray का x-ray जो यूज होता है x-ray में नहीं आप क्या करते हैं, नापते हैं तो उस पर्टिकुलर चीज को बलते है barium meal barium meal का मतलब होता है उस diagnosis करने की चीज को बलते है barium meal x-ray को x-ray से stomach, पेट हो गारमे का x-ray निकालते हैं तो उस barium meal में जिस चीज से हम diagnose करते हैं उस पर्टिकुलर चीज में barium sulphate नामक compound का use होता है समझके barium hydroxide barium जो hydroxide होता है उसको एक और नाम दिया जाता है bariata water ठीक ना, bariata water और एक और चीज बेरियम hydroxide या bariata water जो होता है titration कर देता है weak acid का titration कर देता है उसका next है osmium हमने देखा इससे पहले हमने एक देखा था, lithium अख सबसे lightest होता है Osmium सबसे heaviest होता है lithium सबसे lightest होता है और platinum सबसे hardest होता है platinum सबसे hardest होता है ठीक ना, तो osmium जो है उसका atomic number है 76, obviously heaviest है तो hard भी होगा ठीक ना, और और sorry, ए भी तोड़ा white color का दिखता है ठीक ना और जो platinum है platinum का atomic number है 78 उसका बाद है कौन सा है zinc oxide is known as flower of zinc zinc oxide को flower of zinc बोला जाता है ठीक ना it is also known as Chinese white and uses of white paint obviously white color का होता है तो इसले white paint की तरह यूज किया जाता है उसके बाद next है silver chloride का use होता है silver chloride का use होता है photochromatic glass बनाने में ठीक ना photochromatic glass बनाने में silver chloride का यूज होता है next बाला तो आप इतना बार सुनते हो यह कि premature बारिश करवाना है इसके लिए silver iodide या dry ice और आइस सब का छिरकाब करते हैं बाद दो पर ताकि वह premature हो जाए और बारिश जल्दिश हो जाए तो artificial के लिए आपको silver iodide का यूज करते हो नेक्स्ट सिल्वर नाइट्रेट का यूज होता है जो आपको नहीं पता है जो इलेक्शन में आपके नाखुन पर लगाया जाता है कुछ और ऑस इसके का कमिकल रियक्शन कुछ हो जाता है इसके कारम अंगली पर लगाने के बार इक वहाएट्रेट नहीं होता है है उसमें यूज नहीं कर सकते क्योंकि यह एक रियक्षन कर देंगा और ब्लाक सिल्वर सल्फाइड बना लेगा ठीक ना ब्लाक सिल्वर साइफ सल्फाइड जो की एक टाइप का पॉईजन टाइप का काम अधा थोरा आज ही बना देगा गोल्ड को आप अगर हार्डेन करना विघेंय। हुसको नेक्स्ट इरण पायरइट ध्यान देना ऑईरण पायराइट को हम फूल्ज गोल्ड बलते हैं मतलब और में उल्मस्ट की तरह ही लगता हैंं हमें इसंको मिनरल पायराइट भी बलते हैं मर्क्यूरी को आयरन पोर्ट में रखते हैं, क्यूं रखते हैं, आपको पता है मर्क्यूरी किसी के साथ मिलके एमालगम बना लेता है, लेकिन आयरन के साथ नहीं बनाता है, हमने पीछी वीडियो में देखा था, कि मर्क्यूरी किसी के साथ मिलके एमालगम बना लेता है, लेक इसकी सिच्छा होता है mercury ठीक है और और ओर्गन ठीक ना mercury और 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 एक टाइप का नोवेल गैस है mercury तो आपको पता है कि वह इन्वारोमेंट में रूम टेंपरेचर पर लिक्विड फेज में रहता है मेटल होने के बाबजूद भी और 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 नोवेल गैस है ठीक ना एटीन्थ ग्रूप में है उसके अलावें और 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 चीज याद रखना है आपको जो आपको टॉप थ्री गैसेस है इन्वारोमेंट में नाइट्रोजन ऑक्सिजिन जो थर्ड है वह और और नहीं है आपको पता ही होगा ठीक ना उसके बाद मैंने एक पिछले वीडियो में चीज़ बताया था एंटी नॉकिंग एंटी नॉकिंग क्या होता है जो नॉकिंग करती है जो गारिया वह इंजन पेंग पैक्ट करती है तो हम कुछ न कुछ उसमें ऐसे डालते हैं ताकि आटी नॉकिंग प्रोपर्टी आजाय तो आटी नॉकिंग किसके कारण आती है टेटरा इथाएल लेज्ट के छरक टेट्राल इथाएल लीड की उसके बाद है लेड पाइप का यूज हम पानी पीने में नहीं करते हैं क्योंको यह पॉईजनस होता है defenceा बिष्ट्वा ओक रवर मिनकों नहीं सकती बवत कि उसमें लोC telef5 जो कम होता है और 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 अजा हुआ तो इसका यूज भी अच्य जबट है वर बनाने में एवर और आप्सव kell वनाने में ठीक है बरंस तो यहां तक हम रहने देते हैं इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें कि वीडियो बहुत लंबी हो जा रही है तो हम नहीं चाहते है कि उतनी लंबी हो वीडियो तो छोटी-छोटी हो गी तो जादा मजाता है ठीक है तो ठीक है फ्रशल्ट थैंक्यू